नमस्कार दोस्तों Knowledge IQ TV में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज टेन फरवरी है और इसी दिन में एक टॉपिक को लेके डिस्कस करना चाहता हूँ, वो UFBU का टॉपिक है। और UFBU pension अपडेशन के लिए क्या-क्या चीज कर रहे हैं, क्या-क्या कदम लिया है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो प्लीज आप लोग Knowledge IQ TV को इस तरीके से सपोर्ट कीजिए और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरा इंस्टाग्राम चैनल को भी आप लोग फॉलो कर लीजिए। दोस्तों, आज 80% रिटायरी बता रहे UFBU pension अपडेशन और रिटायरीज के लिए को-, कोई भी काम नहीं कर रहा है। आईबा पार्क और एआईबीआरए ने जितने भी सर्कुलर दिया, जितने भी चिट्ठी लिखा, उस चिट्ठी का एक भी जवाब UFBU का अधिकारी और UFBU का कोई भी यूनियन लीडर नहीं दिया है। तो जो UFBU गठन हुआ, हुआ था दोस्तों, वो retirees, वर्किंग एम्प्लॉइज और जो बैंक का कस्टमर है, उस, उन लोगों को किस तरीके से काम करना पड़ेगा, किस तरीके से काम को फिक्स करके इशू को सॉल्व किया जाएगा, इसलिए गठन किया गया था। मींस यूनियन इस तरीके से ही गठन होता है, एक तो एम्प्लॉइज के लिए और एक है रिटायरीज और फैमिली पेंशनर के लिए। लेकिन 80 टू 90% retirees आप बता रही UFBU का कोई भी काम नहीं है, क्योंकि UFBU is not doing anything for the retirees and pension issues. सिर्फ और सिर्फ मीटिंग कर रहे हैं और उसके साथ साथ, अ, रिटायरीज को बता रहे हैं हम लोग आपका पीछे हैं, हम लोग बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन जो ग्राउंड लेवल में जो काम करना चाहिए वो UFBU कुछ नहीं कर रहे, क्योंकि आईबा पार्क ने इतना कष्ट करके इतना बड़ा सर्कुलर भेजा, इतना बड़ा लेटर भेजा, उस लेटर का कोई भी आंसर अभी तक UFBU ने नहीं दिया है। तो इसके बारे में आपका क्या राय है, प्लीज बताइए। क्या ग्राउंड लेवल में एग्जीक्यूशन का जो बात होता है वो लोग UFBU कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, आप लोग प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। और जो RBI मॉडल का इशू है, इसके लिए UFBU क्या ठीक तरीके से आईबीए और गवर्नमेंट के साथ बातचीत कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। दोस्तों, जो मार्च में जो बैंक स्ट्राइक होगा वो भी प्राइवेटाइजेशन को लेके और बैंकिंग लॉ बिल के बिल को लेके है, लेकिन रिटायरीज के लिए और फैमिली पेंशन के लिए UFBU कुछ भी काम नहीं कर रहे ग्राउंड लेवल पे। मेरा ओपिनियन है, आपका ओपिनियन प्लीज बताइए। Thank you so much. Next video लेके बहुत जल्दी आने वाले, जुड़े रहिए Knowledge IQ TV के साथ और इसी तरीके से सपोर्ट कीजिए। Thank you.